मेरे प्यारे देश्वाजियों, नमस्कार। आज फिर एक बार मन की बात के माध्यम से आप सभी कोटी-कोटी मेरे परिवार जनों से मिलने का आउसर मिला है। मन की बात में आप सब का स्वागत है। कुछ दिन पहले देश्ट ने एक ऐसी उपलब्दी हासिल की है, जो हम सभी को प्रेणा देती हैं। भारत के सामर्थ के प्रती एक नया विश्वास जगाती है। आप लोग क्रिकेट के मैदान पर टीम इंडिया के किसी बैट्समेंट की सेंचुरी सुनकर खुश होते होंगे। लेकिन भारत ने एक और मैदान में सेंचुरी लगाई हैं। और वह बहुत विशेश है। इस महेने पांच तारीक को देश में यूनिकॉन की संख्या सो के आंकडे तक पहुँच गई है। और आपको तो पता ही हैं एक यूनिकॉन यानि कम से कम साड़े साथ हजार करोड रुपिय का स्टार्ट अप। इन यूनिकॉन का कुल वैलिवेशन तीन सो तीस बिलियन डॉलर यानि 25 लाग करोड रुपियों से भी जादा है। निश्चित रुप से ये भात हर भारतिय के लिए गर्व करने वाली बात है। आपको यह जानकर विहरानी होगी कि हमारे कुल यूनिकॉन में से 44, 44 पिछले साल बने थे। इतना ही नहीं इस वर्स के 3-4 महिने में ही 14 और नहीं यूनिकॉन बन गए। इसका मतलब यह हुआ कि ग्लोबल पैंडेमिक के इस दोर में भी हमारे स्टार्ट अप्स, वेल्थ और वेल्यू क्रियेट करते रहे। इंजियन यूनिकॉन्स का एवरेज एन्यूल ग्रोथ रेट यूएसे, यूके और अन्य कई देशों से भी जादा है। एनालिस्ट का तो ये भी कहना है कि आने वाले वर्षों में इस संख्या में तेज उछाल देखने को मिलेगी। एक अच्छी बात ये भी है कि हमारे यूनिकॉन्स डाइवर्सिफाइंग है। ये इ-कॉमर्स, फिंटेक, एटेक, बायोटेक जैसे कही खेत्रों में काम कर रहे हैं। एक और बात जिसे मैं ज्यादा एहम मानता हूँ, वो ये है कि स्टार्टप्स की दुनिया न्यू इंडिया की स्पिरिक्ट को रिफ्लेक्ट कर रही है। आज भारत का स्टार्टप एकोसिस्टिम सिर्फ बड़े शहरों तक ही सिमित नहीं है। छोटे छोटे शहरों और कस्मों से भी एंटर्प्रिनर सामने आ रहे हैं। इससे पता चलता है कि भारत में जिसके पास इनोविटिव आइडिया है, वो वेल्थ क्रियेट कर सकता है। साथियों, देश की सफलता के पीशे, देश की युवाशक्ति, देश के टाइलेंट और सरकार सभी मिलकर के प्रयास कर रहे हैं, हर किसी का योगदान है। लेकिर इसमें एक और बात महत्वपूर्ण है, वो है, स्टार्ट अप वर्ण में राइट मेंटरिंग यानि सही मारदरशन, एक अच्छा मेंटर स्टार्ट अप को नई उचायों तक ले जा सकता है, वो फाउंडर्स को राइट डिसिजन के लिए हर तरह से गाइड कर सकता है, मुझे इस बात का गर्व है कि भारत में ऐसे बहुत से मेंटर्स हैं, जिन्होंने स्टार्ट अप को आगे बढ़ाने के लिए खुद को समर्पिक कर दिया है, स्रीधर वेंबू जी को हाली में पदमसमान मिला है, वो खुद एक सफल एंटर्परिनर है, लेकिर अब उनो ने दूसरे एंटर्परिनर को एंटरूम करने का भी बीड़ा उठाया है, स्रीधर जी ने अपना काम ग्रामीन इलाके से शुरू किया है, वे ग्रामीन युवाओं को गाउं में ही रहकर एक शेत्र में कुछ करने के लिए प्रोसाइद कर रहे हैं, हमारे हां मदन पड़ाक जैसे लोग भी हैं, जिनोंने रूरल एंटर्परिनर्स को बढ़ावा देने के लिए 2014 में वन ब्रीज नाम का प्लेट्फरम बनाया था, आज वन ब्रीज दक्षिन और पुर्वी भारत के 45 से अधिक जिलों में मौजूद है, इस से जुड़े 9000 से अधिक रूरल मेरा शैनोई जी भी ऐसी एक मिसाल है, वो रूरल, ट्राइबल और डिसेबल यूद के लिए मार्केट लिंक स्किल्ड ट्रेनिंग के ख्षेतर में उलेखनिय कार्य कर रही है, मैंने यहां तो कुछी नाम लिए है, लेकिन आज हमारे बीच मैंटर्स की कमी नहीं है, हमारे के लिए यह बहुत प्रसनता की बास है कि स्टार्ट अफ के लिए आज देश में एक पूरा सपोर्ट सिस्टिम तैयार हो रहा है, मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में हमें भारत के स्टार्ट अफ वर्ल के प्रगति की नई उड़ान देखने को मिलेगी, साथियों, कुछ दिनों पहले मुझे एक ऐसी इंट्रेस्टिंग और अट्रेक्टिव चीज मिली, जिसमें देश वास्चों की क्रियेटिविटी और उनके आर्टिस्टिक टैलेंट का रंग भरा है, एक उपहार है जिसे तमिलनाडु के तंजावूर के एक सेल्फ हेल्प उपने मुझे बेजा है, इस उपहार में भारतियता की सुगंध है और मात्रु शक्ति के आशिर्वात, मुझ पर उनके सने की भी जलक है, यह एक स्पेशल तंजावूर डॉल है, जिसे जी आई टेग भी मिला हुआ है, मैं तंजावूर सेल्फ हेल्प ग्रूप को देता हूं कि उन्होंने मुझे स्थानिय संस्कृति में रचे बसे इस उपहार को भेजा, वैसे साथियों यह तंजावूर डॉल जितनी खुपसुरत होती है, उतनी ही खुपसुरती से यह महिला ससक्तिकरण की नई गाथा भी लिख रही है, तंजावूर में महिलाओं के स हेलफ हेलफ गुरूपस के स्टोर और कियोस्क भी खुल रहे हैं, इसकी वेज़े से कितने ही गरीब परिवारों की जिन्द की बदर गई हैं, ऐसे कियोस्क और स्टोर्स की सहायता से महिलाएं अब अपने प्रोडक्ट ग्राहकों को सीधे बेच पा रही हैं, इस पहल को ता पास बात ये हैं कि इस पहल से 22 सेल्फ हेल्फ ग्रूपस जुड़े हुए हैं, आपको ये भी जानकर अच्छा लगेगा कि महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूपस, महिला स्वयम सहायता समू के ये स्टोर तंजावूर में बहुत ही प्राइम लोकेशन पर खुले हैं, इनकी देख जैसे GI प्रोडक्स के अलावा खिलोंने, मेट और आर्टिफिशल ज्वैलरी भी बनाते हैं, ऐसे स्टोर की वेज़े से GI प्रोडक्स के साथ साथ हैंडी क्राप के प्रोडक्स की विक्री में भी काफी तेजी देखने को मिली हैं, इस मुहिम की वज़े से न केवल कारीगरो को बढ़ावा मिला हैं, बलकि महिलाओं की आवदनी बढ़ने से उनका स्टरक्तिकर्ण भी हो रहा है, मेरा मन की बात के सुर्ताओं से भी एक आगर है, आप अपने ख्षेत्रों में ये पता लगाएं कि कौन से महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप काम कर रहे हैं, उनके प्रोड फिर फिर गुर्प की आए बढ़ाने में तो मदद करेंगे ही, आत्म निर्भर्थ भारत भियान को भी गति देंगे, साथियों हमारे देश में कई सारी भाशाओं, लीप्यां और बोलियों का सम्रुद खजाना है, अलग-अलग शेत्रों में, अलग-अलग पहनावा, खान पान और संस्क्रिती, ये हमारी पहचान है, ये डाइवर्सिटी, ये विविदता, एक राष्ट के रूप में हमें अधिक ससक्त करती हैं और एक जूट रखती हैं, इसी से जुड़ा एक बेहत प्रेरक उधारर है, एक बेटी कलपना का, जिसे मैं आप सभी के साथ साजा कर चाहता हूं, उनका नाम कलपना है, लेनुगुन का प्रयास, एक भारत स्रेष्ट भारत की सच्ची भावना से भरा हुआ है, दरसल कलपना ने हाली में, करणा टका में अपनी दस्वी की परिक्षा पास की है, लेकिन उनकी सफरता की बेहत खास बात ये है, कि कलपना को पासा सीखी, बलकि 92 नंबर भी मिला करके दिखाएं, आपको ये जानकर हैरानी हो रही होगी, लेकिन ये सच है, उनके बारे में और भी कई बात ऐसी हैं, जो आपको हैरान भी करेगी, और प्रेरणा भी देगी, कलपना मुल रुप से उत्राखन के जोसी मटकी रहने वाली हैं, वे पहले टीबी से पीडित रही थी, और जो फे तीसरी कक्षा में थी, तभी उनकी आँखों की रोशनी भी चली गई थी, लेकिन कहते हैं न, जहां चाह, वहारा, कलपना बाद में मैसुरू की रहने वाली, प्रफेसर तारा मुर्ती के संपर्ग माई, जिनोंने न सि तरह से उनकी मदद भी की, आज वो अपनी महनत से हम सब के लिए एक उधारन बन गई हैं, मैं कलपना को उनके होंसले के लिए बधाई देता हूं, इसी तरह हमारे देश में कई ऐसे लोग भी हैं, जो देश की भासाई विविद्रा को मजबूत करने का काम कर रहे हैं, ऐसे ये एक साती हैं, पश्चिम बंगाल में पुरूलिया के स्रिपती टूडू जी, टूडू जी पुरूलिया की सिद्धो कानो बिर्सा उनिवर्सिटी में संथाली भाषा की प्रफसर हैं, उनोंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी ओल चिकी लिपी में देश के समिधान क कौपी तयार की हैं, स्रिपती टूडू जी कहते हैं कि हमारा समिधान हमारे देश के हर एक नागरिक को उनके अधिकार और करतव्य का बोध कराता है, इसलिए प्रतेक नागरिक को इससे परिचित होना जरूरी है, इसलिए उनोंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी समिधान की कौपी तयार करके भेट सोगात के रूपर दी है, मैं स्रीपती जी की सोच और उनके प्रयासों की सराहना करता हूँ, ये एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना का जीवन्त उधारन है, इस भावना को आगे बढ़ाने वाले ऐसे बहुत से प्रयासों के बारे में आपको एक भारत स्रेश्ट भारत की वेबसाइट पर भी जानकरी मिलेगी, यहां आपको खान पान, कला, संस्कृती, परियाटन समेथ, ऐसे कई विश्व पर एक्टिविटीज के बारे में पता चलेगा, आप इन एक्टिविटीज में हिस्सा भी ले सकते हैं, इसे आपको अपने देश के बारे में जानकरी भी मिलेगी, और आप देश की विविदता को मैसूस भी करेंगे, मेरे प्यारे देश्वास्यों, इस समय हमारे देश में उत्तराखन के चार धाम की पवित्र यात्रा चल रही है, चार धाम और खास कर केदारनाप में हर दिन हजारों के सं लोग अपनी चार धाम यात्रा के सुखत अनुभव शैर कर रहे हैं, लेकिन मैंने ये भी देखा कि स्रधारनाप में कुछ यात्रियों द्वारा फैलाई जा रही, गंदगी की वज़े से बहुत दुखी भी है, सोशल मीडिया पर भी कई लोगों ने अपनी बात रखी है, हम पवित्र यात्रा में जाएं और वहां गंदगी का धेर हो, ये ठीक नहीं, लेकिन साथियों इन सिकायतों के बीच कई अच्छी तस्विरे भी देखने को मिल रही हैं, जहां स्रधा है, वहां स्रजन और सकारात्मक्ता भी है, कई स्रधालू ऐसे भी हैं, जो बाबा केद में स्वच्चता की साधना भी कर रहे हैं, कोई अपने ठेरने के स्थान के पास सफाई कर रहा है, तो कोई यात्रा मार से कूड़ा कचरा साथ कर रहा है, स्वच्च भारत अभियान की टीम के साथ मिलकर कई संस्थाएं और स्वायम से भी संगर्रण भी वहां काम कर रहे हैं साथियों हमारे हाँ जैसे तीर्थी यात्रा का महत्व होता है वैसे ही तीर्थ सेवा का भी महत्व बताया गया है और मैं तो ये भी कहूँगा तीर्थ सेवा के मिनार तीर्थ यात्रा भी अधुरी है देव भुमी उत्राखन में से कितने ही लोग हैं जो स्वच्छता और सेवा की साधना में लगे हुए हैं रूदर प्रयाग के रहने वाले स्रिमान मनोच बेंजवाल जी से भी आपको बहुत प्रेणा मिलेगी मनोच जी ने पिछले 25 वर्सों से परियावरण की देखरे का बिड़ा उठा रखा है वो स्वच्छता की मुहिम चलाने के साथ ही पवित्र स्थलों को प्लाष्टिक मुक्त करने में भी जूटे रहते हैं वहीं गुप्त कासी में रहने वाले सुरेंद्र बगवारी जी ने भी स्वच्छता को अपना जीवन मंत्र बना लिया है वो गुप्त कासी में नियमित रुप से सफाई कारकम चलाते हैं और मुझे पता चला है किसे अभियान का ना भी उन्होंने मन की बात रख लिया है। भरा भरा बन तयार कर दिया है। पंडरपूर यात्रा जगनात यात्रा जैसे कई यात्राएं होगी। सावनमाज पर दो शायद हर गाउं में कोई मेला लगता है। साथियों हम जहां कहीं भी जाएं इन तीर्थक्षेत्रों की गरिमया बनी रहें। सुचीता, साफसफाई, एक पवित्र भातावरण हमें इसे कभी नहीं भूलना है। उसे जरूर बनाए रखें। और इसलिए जरूरी हैं कि हम सुच्चता के संकल्प को याद रखें। कुछ दिन बाद थी पाँच जून को विश्व परियावरण दीजवस के रूप में मनाता है। परियावरण को लेकर हमें अपने आसपास की सकारत पर भ्यान चलानी चाहिए। और यह निरंतर करने वाला काम है। आप इस बार सब को साथ जोड़कर स्वच्चता और रुक्षा रुपन के लिए कुछ प्रयास जरूर करें। आप खुद भी प्रेड लगाईए और दूसरों को भी प्रेजित करिए। मेरे प्यारे देशवासियों, अगले महिने 21 जून को हम आठवा अंतराष्टिय योग दिवस मनाने वाले हैं। इस बार योग दिवस की थीम है योगा फर हुमेनेटी। मैं आप सभी से योग दिवस को बहुत ही उत्सा के साथ मनाने का आग्रह करूंगा। हाँ, करोना से जुड़ी जरूरी सावधानिया भी बरते, वैसे अब तो पूरी दुनिया में करोना को लेकर हालत पहले से कुछ बहतर लग रहे हैं। अधिक से अधिक वैक्सिनेशन कवरेज की वजह से अब लोग पहले से कहीं ज्यादा भाहर भी निकल रहे हैं। इसलिए पूरी दुनिया में योग दिवस को लेकर काफी तयारियां भी देखने को मिल रही हैं। कोरोना महामारी ने हम सभी को ये ऐसास भी कराया है कि हमारे जीवन में स्वास्त का कितना अधिक भात्व हैं और योग इसमें कितना बड़ा माध्यम है। लोगे महसूस कर रहे हैं कि योग से फिजिकल, स्पिरिचल और इंट्रलेक्ट्वल वैल बीइंग को भी कितना बढ़ावा मिलता है। विश्व के टॉप बिजनेस पर्सन से लेकर फिल्म और स्पोर्ट्स पर्सनलेटिस तक स्टूडेंट्स से लेकर सामान्य मानवी तक सभी योग को अपने जीवन का अभिन्न अंग बना रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि दुनिया भर में योग की बड़ती लोगप्रियता को देखकर आप सभी को बहुत अच्छा लगता होगा। साथियों इस बार देश विदेश में योग दिवस पर होने वाले कुछ बेहत इनोवेटिव उधारों के बारे में मुझे जानकारी मिली है। इनी में से एक है गार्डियन रीम एक बड़ा ही यूनिक प्रोग्रेम होगा। इसमें मुमेंट अफ सन को सेलिबरेट किया जाएगा। यानि सूरज जैसे जैसे यात्रा करेगा धर्ती के अलग-अलग हिस्सों से हम योग के जरिये उसका स्वागत करेंगे। अलग-अलग देशों में इन्डियन मिशन्स वहां के लोकल टाइम के मुताबिक सूर्योधय के समय योग कारिकम आयोजित करेंगे। एक देश के बाद दूसरे देश से कारिकम शुरू होगा। पूरव से पस्चिम तक निरंतर यात्रा चलती रहेगी। फिर ऐसे ही यागे बढ़ता रहेगा। इन कारिकमों की स्ट्रीमिंग भी इसी तरह एक के बाद एक जुड़ती जाएगी। यानि ये एक तरह का रिले योगा स्ट्रीमिंग इवेंट होगा। आप भी इसे जरूर देखियेगा। साथियों हमारे देश में इस बार अमरित महोत्सव को ध्यान में रखते हुए देश के 75 प्रमुख स्थानों पर भी अंतराष्टिय योग दिवस का आयोजन होगा। इस अवसर पर कही संगठन और देश्वासी ने अपने अपने स्तर पर अपने अपने क्षेत्र की खास जगहों पर कुछ न कुछ इनोवेटिव करने की तैयारी कर रहे हैं। मैं आपसे भी यह आगर करूँगा। इस बार योग दिवस मनाने के लिए आप अपने शहर, कस्बे या गाओं की किसी ऐसी जगह चुनें जो सबसे खास हो। कि यह जगह कोई प्राचिन मंदीर और परियटन केद्र हो सकता है। या फिर कि शुक्रसिद्ध नदी, जील या तालाव का खिनारा भी हो सकता है। इससे योग के साथ-साथ आपके छेत्र की पहचान भी बढ़ेगी और परियटन को भी बढ़ावा मिलेगा। इस समय योग दिवस को लेकर 100-day countdown भी जारी है। या यूँ कहें कि नीजी और सामाजिक प्रयासों से जुड़े कारिकम तीन महने पहले ही शुरू हो चुके हैं। जैसा कि दिल्ली में सौवे दिन और पिचतरवे दिन के countdown प्रोग्रेम हुश हुए हैं। वहीं असम के सिवसागर में 50-वे और हैदराबाद में 25-वे countdown इविंट प्राविजित किये गए। मैं चाहूंगा कि आप भी अपने हाँ अभी से योग दिवस की तयांगिया शुरू कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिढ़िए। हर किसी को योग दिवस के कारकम में जुड़ने के लिए आगरह कीजिए। प्रेलित कीजिए। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी योग दिवस में बढ़ चटकर हिस्सा लेंगे। साथ ही योग को अपने दैनिक जीवन में भी अपनाएंगे। मैं मन की बात में आप से उनके बारे में चर्चा करना चाहता हूँ। वे लोग है तो जापान के लेकिन भारत के प्रती इनमें गजबकन लगाव और प्रेम है। इनमें से एक है हिरोशिक कोई केजी जो एक जाने माने आर्ट डिरेक्टर है। आपको ये जानकर बहुत ही खुशी होगी कि इन्होंने महाभारत प्रोजेक्ट को डायरेक्ट किया है। इस प्रोजेक्ट के शुरुआत कमबोडिया में हुई थी और पिछले नव सालों से ये निरंतर जारी है। हिरोशी कोई के जी हर काम बहुत ही अलग तरीके से करते हैं। वे हर साल एशिया के किसी देश की यात्रा करते हैं और वहाँ लोकल आर्टिस्ट और मिजिशन्स के साथ महाभारत के कुछ हिस्सों को प्रोडूश करते हैं। इस प्रोजेक के माध्यम से उन्होंने इंडिया, कमबोडिया और इंडोनेशिया सही नव देशों में प्रोडूक्शन किये हैं और स्टेज परफॉर्मंस भी दी है। हिरोसी कोई के जी उन कलाकारों को एक साथ लाते हैं जिनका क्लासिकल और ट्रेडिस्टन एशियन परफॉर्मिंग आर्ट में डाइवर्स बैक्राउंड रहा है। इस वज़े से उनके काम में भीविद रंग देखने को मिलते हैं। इंडोनेशिया, थाइलेंड, मलेशिया और जापान के परफॉर्मर्स जावा नूत्य, बाली नूत्य, थाई नूत्य के जरिये इसे और आकरशक बना देते हैं। खास बात ये हैं कि इसमा प्रतेक परफॉर्मर अपनी ही मात्रु भाशा में बोलता है और कोरियोग्राफी बहुत ही खुबसूरती से इस विविदता को प्रदर्शित करती हैं। और मुजिक की डाइवर्सिटी इस प्रोडक्शन को और जिवन बना देती हैं। उनका उदेश इस बात को सामने लाना है कि हमारे समाज में डाइवर्सिटी और को एक्जिस्टन्स का क्या महत्व हैं और शांती का रूप वास्तों में कैसा होना चाहिए। इनके अलावा मैं जपान में जिन अन्य दो लोगों से मिला वे हैं आच्सुसी माच्सुओ जी और केंजी योशी जी ये दोनों ही टैम प्रोडक्शन कंपनी से जुड़े हैं। इस कंपनी का समन रामायन की उस जापानिस एनिमेशन फिल्म से हैं जो 1993 में रिलीज हुई थी। ये प्रोडेक्श जपान के बहुती मशूर फिल्म डारेक्टर यूगो साकोजी से जुड़ा हुआ था। करिब 40 साल पहले 1983 में उन्हें पहली बार रामायन के बारे में पता चला था। रामायन उनके रदे को छूग गई। जिसके बाद उन्होंने इस पर गहराई से रिसर्च शुरू कर दी। इतना ही नहीं उन्होंने जापानी भाषा में रामायन के दस वर्जन्स बढ़ डाले। और वो इतने पर ही नहीं रुके। वे इसे एनिमेशन बे भी उतारना चाहते थे। इसमें इनियन एनिमेटर्स ने भी उनकी काफी मदद की। उन्हें फिल्म में दिखाये गए भारतिय रित्रिवाजों और परंपरों के बारे में गाइड किया गया। उन्हें बताया गया कि भारत में लोग धोती कैसे पहनते हैं, साड़ी कैसे पहते हैं, बाल कैसे बनाते हैं, बच्चे परिवार के अंदर एक दुसरे का मान सम्मा कैसे करते हैं आश्रिवार की प्रंपरा क्या होती है प्राता उठ करके अपने घर के जो सीनियर है उनको प्रणाम करना उनके आश्रिवार लेना इस सारी बाते अब तीज सालों के बाद यह एनिमेशन फिल्म फिर से 4K में रीमास्टर की जा रही है इस प्रोजेक के जल्द ही पूरा होने के संभावना है हमसे हजारों किलोमिटर दूर जपान में बैठे लोग जो ना हमारी भाषा जानते हैं जो ना हमारी परंपराओं के बारे में उतना जानते हैं उनका हमारी संस्कृति के लिए समर्पन ये स्रद्धा ये आदर बहौती प्रसंसनी है कौन हिंदुस्तानी इस पर गर्व नहीं करेगा मेरे प्यारे देश वास्चियों स्वसे उपर उठकर समाज की सेवा का मंत्र सेल्फ और सुसाइटी का मंत्र हमारे संस्कारों का हिस्सा है हमारे देश में अंगिनत लोग इस मंत्र को अपना जीवन दे बनाए हुए है मुझे आंत्र प्रदेश में मरकापुरम में रहने वाले एक साथी राम भुपान रेडी जी के बारे में जानकारी मिली है आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि राम भुपान रेडी जी ने रिटायर्मेंट के बाद मिलने वाली अपनी सारी कमाई बेटियों की सिख आते खुलवाए और उसमें अपने 25 लाग से जानदा रुपिय जमा करवा दिये। ऐसे ही सेवा का एक और उदाहन यूपी में आगरा के कचोरे गाउं का है। काफी साल से इस गाउं में मीठे पानी की किल्लत थी। इस बीच गाउं के एक किसान कुमर्सी को गाउं से 6-7 किलोमेटर दूर अपने खेत में मीठा पानी मिल गया। ये उनके लिए बहुत खुशी की बात थी। उन्होंने सोचा क्योंने इस पानी से बाकी सभी गाउं वाच्चों के भी सेवा की जाए। लेकिन खेत से गाउं तक पानी ले जाने के लिए 30-32 लाक रुपिय चाहिए थे। कुछ समय बार कुमर्सी के छोटे भाई शामसी सेना से रेटायर होकर गाउं आये। तो उन्हें ये बात पता चली। उन्होंने रेटायर्मेंट पर मिली अपनी सारी धनरासी इस काम के लिए सौब दी। और खेत से गाउं तक पाइपलाइन बिछा कर गाउं वालों के लिए मिठा पानी पहुँचाया। अगर लगन हो अपने कर्तव्यों के प्रती गंबीरता हो तो एक व्यक्ति भी कैसे पूरे समाज का भविष्व बदल सकता है। ये प्रयास इसकी बड़ी प्रेना है। हम कर्तव विपत पर चलते हुए ही समाज को ससक्त कर सकते हैं, देश को ससक्त कर सकते हैं। आज हादि के इस अमरित महुत्सों में यही हमारा संकल्ग होना चाहिए और यही हमारी साधना भी होनी चाहिए और जिसका एक ही मार्ग है कर्तव्या, कर्तव्या और कर्तव्या। मेरे प्यारे देश्वांशियों, आज मन की बात में हमने समाज से जुड़े कई महत्वपुन विश्यों पर चर्चा की। आप सब अलग-अलग विश्यों से जुड़े महत्वपुन सुजाव मुझे भेजते हैं और उनी के आधार पर हमारी चर्चा आगे बढ़ती हैं। मन की बात के अगले समस्करान के लिए अपने सुजाव भेजना भी मत भूलिएगा। इस समय आज हाजी के अमृत महत्षव से जुड़े जो कारकम चल रहे हैं। जिन आयोजन में आप सामिन हो रहे हैं। उनके बारे में भी मुझे जुरूर बताईए। नमो एप और माय गौपर मुझे आपके सुजाव का इंतजार रहेगा। अगली बार हम एक बार फिर मिलेंगे। फिर से देश वास्यों से जुड़े ऐसे ही विश्यों पर बाते करेंगे। आप अपना ख्याल रखिए और अपने आसपास सभी जिव जन्तों का भी ख्याल रखिए। गर्मियों के इस मौसम में आप पसूपक्षयों के लिए खान पानी देने का अपना मानवी दाइत्व भी निबाते रहें यह जरूर याद रखेंगा। तब तक